मुझे लगता है कि अगर आप लोग बुंदेलखंड के क्षेत्र में रहते हैं तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि यहाँ केन बेतवा लिंक परियोजना कितना महत्व रखती है। आप समझ सकते हैं कि यहाँ के किसानों की स्थिति क्या है। पीने के लिए पानी नहीं रहता है बुंदेलखंड के कई क्षेत्र में, ऐसा देखने को मिलेगा आप लोगों को। अगर ये परियोजना पूरी हो जाती है तो आप कह सकते हैं कि किसानों को भी काफ़ी मदद मिलेगी और इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ के लोग जो भी पानी के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है उनके लिए भी काफ़ी एक तरह से फ़ायदा मिलेगा। और याद रखिए, बहुत पहले से चली आ रही है बातें, लेकिन क्लियर ही नहीं हो पा रही थी। लेकिन हाल ही में आप लोगों ने देखा है कि आपके जो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हों या फिर उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश के जो भी मुख्यमंत्री हों, इनके बीच एक समझौता हुआ है, उस पर हस्ताक्षर हुए हैं। तो इस तरह का क्वेश्चन आपका प्रीलिम्स में बन सकता है और आपका मुख्य परीक्षा में पेपर थर्ड और पेपर फर्स्ट में आप लोग देखते हैं, इसमें भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, ठीक है। और वैसे भी आप लोगों को सामान्य जानकारी के लिए भी मालूम होना चाहिए अगर आप बुंदेलखंड के क्षेत्र से रहते हैं तो। खैर याद रखिए, किसी को भी एक तरह से आप कह सकते हैं कि, कि किसी का भी योगदान रहा हो, लेकिन आजकल आप देख रहे होंगे कि हर पार्टी एक इसका श्रेय लेने के लिए उतारू है। और आप देश की विडंबना करिए चाहे कुछ भी कहिए, जब कोई अच्छा काम होता है तो आपने देखा होगा हर कोई वाह वाही लूटने का काम करता है। लेकिन आपने ये भी देखा होगा कि जब कोई बुरा काम हो जाता है तो आप देखते हैं कि महात्मा गांधी पर डाल दीजिए, सरदार पटेल पर डाल दीजिए वो बुराई, या फिर आप भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, इस तरह के जो भी हमारे शहीद रहे हैं या हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, आज़ादी में जिन लोगों का योगदान रहा है उन पर डाल देते हैं। खैर छोड़िए, अच्छा काम हुआ है, अच्छा हुआ है, आप क्या कर सकते हैं इसमें। तो इसके बारे में जरूर आप लोग एक सामान्य जानकारी याद रख लीजिए, क्योंकि इससे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इस पर हम देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत एशिया में, एशिया में आपको देखने को मिलेगा ये है हमारा प्यारा भारत। और या, याद रखिए, इस परियोजना से आपका उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का बुंदेलखंड वाला जो क्षेत्र है ये काफ़ी लाभान्वित होगा, ठीक है। और केन बेतवा की बात की जा रही तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि केन के बारे में कुछ सामान्य जानकारी और बेतवा नदी के बारे में भी कुछ सामान्य जानकारी होनी चाहिए। और आप सभी को ये भी मालूम होगा कि जो केन नदी है, क्या है, केन नदी है, ये आपकी कहाँ से निकलती है? ये आपकी निकलती है विंध्याचल पर्वत कटनी से, मध्य प्रदेश। कहाँ है कटनी? जैसे ही आप लोग मध्य प्रदेश में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कटनी।
देखिए आपका ये कटनी मध्य प्रदेश में, यहाँ से एक केन नदी निकलती है और आप ये देखेंगे आप लोग की बांदा उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में मिल जाती है। इसकी कुछ कुल लंबाई की बात करें तो 427 किलोमीटर है। और आप सभी लोग जानते होंगे कि आगे यहाँ देख सकते हैं आप लोग, ये केन नदी है, ये आपकी किस में मिलती है, बांदा में आप देखेंगे यमुना नदी में मिलती है और आगे चल के यमुना नदी आपकी गंगा में मिल जाती है। और आप देखते हैं इस तरह से बंगाल की खाड़ी में गंगा नदी गिर जाती है। बेतवा नदी की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि बेतवा नदी भी आपकी रायसेन जिले मध्य प्रदेश से निकलती है, ठीक है। और ये आप देखेंगे कि ये जाते हुए ये भी आपकी हमीरपुर, हमीरपुर के पास यमुना नदी में मिल जाती है। और आप सभी लोग जानते हैं कि आगे यमुना नदी गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये भी आप लोग सामान्य जानकारी याद रखिए, क्योंकि कई बार पूछ लेता है आपका, आपकी MPPSC में या UPPCS में वन लाइनर में क्वेश्चन आ सकता है कि प्रीलिम्स में कि बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है या केन नदी किसकी सहायक नदी है, तो याद रखिए यमुना नदी की है। या आपसे पूछे कि बेतवा नदी कहाँ मिलती है यमुना नदी से, तो आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि ये हमीरपुर में मिलती है, ठीक है। और बेतवा नदी का पुराना नाम बेतवती के नाम से भी जानते हैं आप लोग। और इसकी कुल लंबाई है 590 किलोमीटर, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। आप लोगों ने हाल ही में सुना होगा कि 22 मार्च को विश्व जल दिवस के अवसर पर Ken -Betwa Link pariyojana को साकार करने के लिए केंद्रीय जल मंत्री, शक्ति मंत्री और मध्य प्रदेश व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के बीच समझौता ज्ञापन ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और इसमें एक और पॉइंट आप लोग याद रखिए कि जल जो आपका विश्व जल दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को मनाया जाता है। कब? 22 मार्च को मनाया जाता है। और इसमें एक और पॉइंट आप लोग याद रख सकते हैं कि इस बार की थीम क्या रही है, पानी का महत्व। क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि हमारी पृथ्वी पर एक तरह से आप कह सकते हैं कि पानी तो बहुत है, ये आप देख भी सकते हैं कि यहाँ आप देख सकते हैं कि ये आपका हिंद महासागर हो गया, नीचे पानी ही पानी है। निन्यानवे परसेंट आप समझ सकते हैं कि पानी है हमारे पास। सौ परसेंट में निन्यानवे परसेंट आपका जो आप देख सकते हैं कि महासागरों या सागरों या नदियों में, या फिर आप सकते हैं समझ सकते हैं कि एक तरह से झीलों झरनों में है। लेकिन आप देखेंगे सौ परसेंट में से मात्र एक परसेंट से भी कम पानी हमारे पीने योग्य पानी है। आप समझ रहे हैं, यानी कि पानी तो हमारे पास काफ़ी है, लेकिन उसमें से आप देखते हैं खारा पानी है, उसका हम लोग उपयोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। इसीलिए पानी के लिए आप समझ सकते हैं कि पानी के महत्व को या पानी के आप कितना हमारे लिए ज़रूरी है, इसको इंगित करने के लिए या इसके प्रति आप समझ सकते हैं कि जागरूकता फैलाने के लिए एक तरह से आपका विश्व पानी जल दिवस मनाया जाता है। और याद रखिए पहली बार ये उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरानवे में मनाया गया था, विश्व जल दिवस उन्नीस सौ तिरानवे में मनाया गया था। आप समझिए, एक और समझिए आप लोग लगभग आपका पृथ्वी पर आप देखेंगे इकहत्तर प्रतिशत जल है जो आप देखते हैं महासागरों में है। और बाकी आप देख सकते हैं कि बाकी हमारे पास पृथ्वी यानी कि जो धरातल है, एक तरह से भूमि कह सकते हैं आप लोग, लेकिन फिर भी आप देख रहे होंगे कई क्षेत्रों में पानी की एक तरह से कमी बनी रहती है। समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि ये महासागरों में है और ये पानी ऐसा है कि हम लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं, इसलिए पानी की कमी है, वरना आप समझ सकते हैं कि पानी की कोई कमी नहीं थी। आखिर ये क्या क्या है केन बेतवा लिंक परियोजना? तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि केन बेतवा लिंक परियोजना नदियों को आपस में जोड़ने के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना के तहत पहली योजना है। यह पहली पह, यह ये परियोजना दो चरणों में पूर्ण की जाएगी। इसके तहत केन नदी के जल को बेतवा में स्थानांतरित किया जाएगा। और याद रहे कि ये दोनों नदियां यमुना की सहायक नदियां भी हैं। यहाँ आप देख भी सकते हैं कि एक तरह से आप समझ सकते हैं कि यहाँ से केन नदी निकल रही है और यहाँ आप देखते हैं कि बेतवा में आपकी यमुना में मिल जाती है। लेकिन यहाँ से क्या किया जाएगा कि यहाँ आप समझ सकते हैं कि बेतवा से जोड़ा जाएगा, जिसमें आप समझिए कि बेतवा जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है इससे काफ़ी पानी मिल पाएगा, ठीक है, यहाँ के किसानों के लिए और बाकी जो भी जरूरी होता है पानी उन लोगों के लिए। और इसके लाभ की अगर बात करें हम लोग कि इसके प्रॉफिट क्या होंगे, फायदे क्या होंगे, तो केन बेतवा लिंक परियोजना को उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में विस्तृत बुंदेलखंड में क्रियान्वित किया जाना है, जो एक सूखा प्रवण क्षेत्र है। और आप समझ सकते हैं कि यहाँ के किसानों के पास जमीन तो काफ़ी है, लेकिन आपको देखने को मिलेगा एक तरह से पानी का अभाव देखने को मिलता है, जिससे आप देखते हैं कि एक तरह से खेती ही नहीं हो पाती है। अगर आप समझिए यहाँ अगर पानी की बरसात ना हो, एक तरह से आप कह सकते हैं कि पानी बरसात के पानी पर निर्भर रहती है यहाँ की फसल अधिकतर। और आप समझ सकते हैं कि बरसात ना हो तो लोग खाने के लिए तरस जाते हैं। और ये भी आप लोगों को सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा कि बुंदेलखंड के किसान सुसाइड करते हैं, आत्महत्या सबसे ज़्यादा करते हैं, समझ रहे हैं। इस परियोजना से मध्य प्रदेश की आप देखेंगे पन्ना हो गया, टीकमगढ़ हो गया, छतरपुर, सागर और निवाड़ी भी आपने देखा होगा एक नया जिला बना है। इसके साथ साथ आप देखेंगे दमोह, दतिया, विदिशा, शिवपुरी, रायसेन जिलों में जिलों को विशेष लाभ होगा। और अगर उत्तर प्रदेश के जिलों की बात करें तो बांदा हो गया, महोबा हो गया, झांसी, ललितपुर, ये जिले भी काफ़ी लाभान्वित होंगे। साथ ही इस परियोजना से बासठ लाख हेक्टेयर क्षेत्र की वार्षिक सिंचाई और लगभग बासठ लाख लोगों को पेयजल आपूर्ति होगी और 103 मेगावाट जल विद्युत उत्पादन की उम्मीद भी की जा रही है। आप समझ सकते हैं कि इतने फायदे होंगे इससे। हालांकि इससे पन्ना बाघ संरक्षण क्षेत्र के प्रभावित होने का भी खतरा है, तो इसके बारे में याद रखिए। इसी के लिए आप देखते हैं कि बहुत लंबे समय से एक तरह से इस पर रुकावट बनी हुई थी। और इससे देश में अन्य नदी जोड़ो परियोजनाओं का मार्ग प्रशस्त होगा, जिससे देश में जल संसाधन का समुचित वितरण सुनिश्चित किया जाएगा। और आप लोगों को मालूम होगा कई नदियां होती हैं कि आप समझिए कई नदियां सूख जाती हैं गर्मियों के टाइम में, और कई नदियों में आप देखते हैं कि पानी बहता रहता है, और आप भी जानते हैं कि ये पानी बहते हुए समुद्रों में चला जाएगा, कोई मतलब नहीं रहेगा। तो इन्हें उन नदियों से जोड़ा जाए ना जो सूखी नदियां हैं, उस क्षेत्र में तो पानी उपलब्ध रहेगा। एक तरह से यही किया गया है।
और भारत में रिवर लिंक के पीछे उदा, पिछले उदाहरणों की अगर बात करें, इससे पहले कहाँ जोड़े गए, पूर्व में भी कई नदी जोड़ो परियोजनाओं को शुरू किया जा चुका है। उदाहरण के स्वरूप आप देख सकते हैं पेरियार परियोजना के तहत पेरियार बेसिन से वैगाई वैगाई बेगी बेसिन तक पानी के स्थानांतरण की स्थानांतरण की परिकल्पना की गई। इस परियोजना को वर्ष अठारह सौ पंचानवे में कमीशन किया गया था। इसी तरह की कुछ अन्य परियोजनाएं भी शुरू की गई थी, जैसे परमिकुलम अलियार, फिर आपकी दूसरी कुर्नूल कुड़प्पा नहर, तेलुगु गंगा परियोजना और रवि ब्यास सतलज परियोजना। ठीक है, भारत में नदी जोड़ने के हालिया प्रयास की अगर हम बात करें तो 1970 के दशक में एक नदी के अतिरिक्त जल को पानी की कमी वाले क्षेत्रों में अन्य नदियों में स्थानांतरित करने के विचार को तत्कालीन केंद्रीय सिंचाई मंत्री, वर्तमान में जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ठीक है, उस समय के डॉक्टर के एल राव द्वारा प्रस्तुत किया गया था और उन्होंने समृद्ध जल समृद्ध क्षेत्रों से पानी की कमी वाले क्षेत्रों में जल स्थानांतरण करने के लिए एक राष्ट्रीय जल ग्रिड ग्रिड के निर्माण का सुझाव भी दिया था। और इसके अतिरिक्त आप देखेंगे एक दूस-, एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में पानी के पुनर्वितरण के लिए गार्लैंड, मालानोवा या फिर गोलाकार नहर परियोजनाओं को भी प्रभावित किया जा चुका और हालांकि सरकार ने इस, इन दोनों विचारों को भी आगे नहीं बढ़ाया है। राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना की अगर बात करें हम लोग तो अगस्त 1980 में सिंचाई मंत्रालय ने देश में अंतर्वेसन जल स्थानांतरण की परिकल्पना करते हुए जल संसाधन विकास के लिए एक राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना तैयार की। और एनपीपी में दो घटक शामिल हैं, एक तो आपका हिमालयी नदियों का विकास और दूसरा है आपका प्रायद्वीपीय नदियों का विकास। एनपीपी के आधार पर राष्ट्रीय जल विकास के अधिकरण ने 30 नदी लिंक की पहचान की है, जिनमें से 16 प्रायद्वीपीय घटक के अंतर्गत और आपकी 14 देखने को मिलेगी आपको हिमालयी घटक के अंतर्गत थी। Ken -Betwa Link pariyojana प्रायद्वीपीय घटक के तहत 16 नदी जोड़ो परियोजनाओं में से ही एक है। ठीक है, इसके लिए अगर हम लोग मंजूरों, मंजूरियों की बात करें नदी जोड़ो परियोजनाओं के लिए, तो सामान्यतः नदी जोड़ो परियोजनाओं के लिए 4 से 5 प्रकार की मंजूरियों की आवश्यकता होती है और इन मंजूरियों और इसको प्रदान करने वाली संस्थाओं के विवरण निम्नलिखित हैं। ये भी आपसे कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि अगर कोई आप लोगों को नदी जोड़ो परियोजना को पूरा करना है या उसे मंजूरी दिलानी है तो तकनीकी और आर्थिक मंजूरी किससे मिलती है, तो ये केंद्रीय जल आयोग से। ठीक है, और वन एवं पर्यावरण मंजूरी की बात करें तो ये आपको मिलेगी ये मंजूरी पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत। अगर आपसे आदिवासी जनसंख्या के पुनर्वास योजना की बात करें, क्योंकि आप देखेंगे इस समय जो भी इसमें बीच में अगर कोई गांव पड़ता होगा, अगर आदिवासी क्षेत्र रहता होगा, तो उसमें आप लोगों को उन लोगों को विस्थापित भी तो करना होगा, वहां से हटाना भी तो होगा, तो ये आपका जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और वन्यजीव मंजूरी की बात करें तो ये केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिति के अंतर्गत आता है। तो यही कहानी है आपकी Ken -Betwa Link pariyojana की। इसके बारे में जरूर पॉइंट आप लोग याद रखिए, क्योंकि कई बार इससे क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं। ठीक है, याद रखिए।